हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपना YouTube channel Rk Study पे। मैं हूं रविंद्र कुमार। गाइज आप सभी लोग यानी polytechnic 2nd sem के सीएस और IT के जितने भी स्टूडेंट हैं सभी लोग एक बार लाइव जुड़ जाएंगे। आप सभी का कल एग्जाम है, यानी 10 तारीख को आप सभी का एग्जाम है C-Programing का, और आप सभी के लिए हम MCQ question लेकर आ चुके हैं जो आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये रिवीजन है आपका, ठीक है। इससे रिलेटेड आपके क्वेश्चन आएंगे और कुछ साइड से जो आएंगे क्वेश्चन वो भी साइड हम आपको बता देंगे, लेकिन लास्ट में बताएंगे, ठीक है। तो वीडियो में लास्ट तक देखते रहिएगा, तो हम लास्ट में उस साइड का नाम बता देंगे और सिंपली दिखा भी देंगे कि आपका सारा का सारा क्वेश्चन कहाँ से आ रहा है। तो क्लास बिल्कुल मत मिस कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि अब तक हमने जितने भी पढ़ाए हैं उसमें सारे के सारे मिल रहे थे। जो शुरू से लेकर अंत तक अगर यदि वो पढ़ा होगा मेरा तो उसको पता होगा, ठीक है। तो सभी लोग एक बार, जितने लोग यहाँ पे जुड़ पा रहे हैं सभी लोग एक बार सेशंस को शेयर कर देंगे, फिर हम लोग क्लास को स्टार्ट कर देंगे। आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है। तो गाइस चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी का। और जितने लोग अभी तक टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किए हैं सभी लोग टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है, जिससे कि आपका बेनिफिट हो जाए। पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड होती है तो पीडीएफ वगैरह मिल जाए आप सभी को।
तो एग्जाम में जितने भी आने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं मैंने सारे के सारे सिलेक्ट किए हुए हैं, तो आप सभी लोग बिल्कुल एक भी क्वेश्चन मिस मत कीजिएगा, ठीक है। पूरी वीडियो लास्ट तक देखिएगा। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड आपको वीडियो इस चैनल पे मिलती रहती है। तो गाइस अभी चलिए क्वेश्चन को भी शुरू करें। तो गाइस आज का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। पहला क्वेश्चन कह रहा है आप सभी का कि C language has been developed by, C language का डेवलप किसने किया था? आप सभी लोग फटाफट से कमेंट करके बताएंगे, because ये क्वेश्चन हमने ऑलरेडी पहले बता चुके हैं, because आपने क्लास लिया होगा पहले, तो नहीं लिया तो कोई बात नहीं, बता देंगे इसमें अगर नहीं पता होगा तो। लेकिन फटाफट से सभी लोग एक बार कमेंट कर देंगे कि C language has been develop by, C language का डेवलप किसने किया था। यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर आपका दिया गया है मार्टिन ने, दूसरा में यहाँ पे दिया गया है बिजरन ने, सी में दिया गया है डेनिस रिचे ने, और डी में दिया गया है केन थॉम्पसन ने। तो आप फटाफट से बताएंगे कि इनमें से कौन सा राइट आंसर हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पे काफ़ी लोग का आंसर आना स्टार्ट हो गया है और सभी लोग ध्यान में रखेंगे हमारा डेनिस जो रिचे हैं बेसिकली ये हमारे सी लैंग्वेज का डेवलप किए थे, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी लोग का आंसर राइट आ रहा है, तो जितने लोग यहाँ पे सी ऑप्शन दिए हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। भैया जितने लोग जुड़ रहे हैं यहाँ पे सभी लोग को गुड मॉर्निंग, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे जवाब देंगे। देखिए पहला इंटीजर दिया गया है, इंटीजर में क्या क्या लिया गया है, five six seven eight nine, ठीक है। What is the value of 3। अब अगर यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगर यहाँ पे five six seven eight nine दिया गया है तो यहाँ पे पूछ रहा है कि जो तीसरा स्थान है उसकी वैल्यू क्या है। तो फटाफट से सभी लोग कमेंट करके बता देंगे इसका आंसर क्या होगा।
देखिए यहाँ पे कहा जा रहा है, देखिए इंटीजर में यहाँ पे स्पेस दिया गया है, ठीक है, इसके बाद equal to five six seven eight nine दिया गया है। What is the value of A three, यहाँ पे ये इसकी वैल्यू पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि इनमें से कौन सा करेक्ट हो जाएगा। देखिए तीसरे स्थान पे वैल्यू यहाँ पे नहीं याद रखेंगे, ठीक है, कैसे याद रखेंगे, जैसे इंटीजर यहाँ पे दिया गया है तो फाइव सिक्स सेवन यहाँ पे तीन जो है वो हम यहाँ पे यहाँ से तीन हटा देंगे, तो जो अगला बचेगा यानी ये क्या है एट, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, बी वाला करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि इसको कैसे आपको सॉल्व करना है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। आप सभी का बहुत बेसिक क्वेश्चन ले, अभी लेकर आ चुके हैं, फिर धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे हम लोग तो थोड़ा सा हार्ड होते जाएगा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोई भी मिस नहीं करेगा, because इस तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे तो आप सिंपली कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए दिया गया है C can be use on, फटाफट से बताइएगा जो हमारा सी है उसकी बेसिकली किस लिए यूज करते हैं, only M S D O S operating system के लिए, ओनली लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए, ओनली विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए, ऑल ऑफ the above. तो फटाफट से कमेंट करके बता दीजिएगा तीसरे का कौन सा सही हो जाएगा। गाइस वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करते भी चलेंगे सभी लोग, ठीक है, जिससे हमको पता चले कि कितने लोग देख रहे हैं, और सभी लोग कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि अभी बेसिक क्वेश्चन बता रहे हैं, अगर सब लोग कमेंट नहीं करेंगे तो क्या पढ़ रहे हैं यार। फिर आप लोग ऐसे सोचिए कि आप मॉक टेस्ट दे रहे हैं, क्योंकि आपका रिवीजन चल रहा है, ठीक है, तो आपका मॉक टेस्ट ही समझ लीजिए। तो देखिए C can be use on, तो देखिए सी कैन, हम लोग अगर प्रोग्रामिंग की बात करें तो यहाँ पे ऑप्शन हमने पहले इसको भी बता चुके हैं ऑलरेडी। तो देखिए only M S D O S operating system है, सब में ओनली लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम या विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम, तो यहाँ पे जितने ऑप्शन हैं सभी करेक्ट हैं, ऑल ऑफ the above, ठीक है। ऐसे केसेस में जैसे कि यहाँ पे इस तरह से क्वेश्चन पूछ दिया और ऐसे केसेस आपके पास आ गए और ऑल ऑफ the above आ गए, ठीक है, तो इस टाइप में ज़्यादातर जो ऑल ऑफ the above है वो करेक्ट होने का ज़्यादा चांस रहता है। जिसको एकदम कुछ नहीं आता, जिसको कुछ नहीं आता तो यहाँ पे देखिए एक तो आंसर आती है बोथ वाला, तो बोथ वाला करेक्ट कर दीजिएगा, या फिर डी ऑप्शन आ गया जैसे ऑल ऑफ the above, तो ये करेक्ट कर दीजिएगा जिसको कुछ नहीं आता, पास तो ज़रूर हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग बताएंगे, जवाब देंगे। देखिए चौथा क्या कह रहा है, फ्लोट ये फिफ्टीन दिया गया है, what is the size of array, array में इसकी साइज पूछा जा रहा है, क्या हो जाएगा। फटाफट से कमेंट करके बता देंगे भाई लोग कि चौथा का आंसर कौन सा सही हो जाएगा। अगर आपके पास दिमाग होगा तो आंसर भी आप ही के पास होगा, ठीक है, तो आप सभी लोग बता भी सकते हैं। फ्लोट यहाँ पे फिफ्टीन दिया गया है, तो what is the size of array, अगर एरे की बात करें तो एरे में भी हमारा साइज क्या होगा, उतना ही होगा, घट थोड़ी जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जितने लोग सी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। चौथा का आपका पंद्रह का पंद्रह होगा, आंसर भी आपको यहाँ पे मिल गया। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग बताएंगे, जहाँ पे हार्ड क्वेश्चन होगा हम हिंदी में आपको दिखा देंगे, ठीक है। अभी आपको दिक्कत नहीं हो रही होगी। अगला है C program are convert into यहाँ पे machine language with the help of. अगर इसको आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो आपको हिंदी में दिखा दे रहे हैं, ठीक है। कहा जा रहा है यहाँ पे कि जो हमारा सी प्रोग्राम को मशीन भाषा में परिवर्तन किया जाता है किसके द्वारा, आप सभी लोग फटाफट से कमेंट करके बताएंगे। वैसे भी इंग्लिश उतनी आपकी हार्ड भी नहीं चल रही है। C program are converted into machine language with help, किसकी सहायता से, यहाँ पे कहा जा रहा है किसकी सहायता से, इनमें से किसकी सहायता ली जाती है जिसको हम लोग मशीनी, जो सी लैंग्वेज होना हमारा होता है, जो C-Programing होती है, उसको मशीनी भाषा में बदल देते हैं। क्वेश्चन आपने समझ लिया, किसकी सहायता से, यहाँ पे कहा जा रहा है किसकी सहायता से, इनमें से कौन सा है। जैसे पहले आपका दिया गया an editor, an computer, an operating system, none of the above. तो इनमें से कौन सा जिसकी सहायता लेकर हम लोग C-Programing भाषा को मशीनरी में कन्वर्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पे काफ़ी लोग का आंसर आना स्टार्ट हो गया है। तो सिंपली बेसिकली हम लोग किसका यूज करते हैं गाइस, कंपाइलर का यूज करते हैं। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी दे रहे हैं वो यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है, आप सभी लोग पढ़ेंगे जवाब देंगे। सिक्स नंबर का एरे is, हमने एरे आप सभी के लिए पढ़ाए थे, ठीक है। तो आप सभी लोग बताएंगे कि एरे क्या है, प्राइमरी डाटा टाइप है, पॉइंटर डाटा टाइप है, या यहाँ पे क्या हेट्रोजीनियस डाटा टाइप है, होमोजीनियस डाटा टाइप है। फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि जो हमारा एरे है वो क्या है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी के लिए। अगर आपने डाटा टाइप देखा होगा मेरा या पढ़ा होगा तो उसमें हमने बताए थे कि जो हमारा एरे है वो क्या है, एक होमोजीनियस है। क्या है, होमोजीनियस डाटा टाइप है, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी दे रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। तो याद रख लीजिएगा जो हमारा एरे है वो एक क्या है, होमोजीनियस टाइप है, क्योंकि एरे में दो टाइप के हम लोग पढ़ते हैं, थ्री टाइप के पढ़ते हैं, ठीक है। वन डायमेंशनल, ठीक है, वन डायमेंशनल, टू डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल, ठीक है। इसमें वन सब्सक्रिप्शन होती है, इसमें दो सब्सक्रिप्शन होते हैं और थ्री सब्सक्रिप्शन यानी दो से दो अधिक, मतलब दो या दो से अधिक सब्सक्रिप्शन होते हैं, ठीक है। तो ये हमने पढ़ाए थे एरे में, तो I hope कि आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पे क्या होता है, एरे क्या होता है, एक होमोजीनियस डाटा टाइप होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट यहाँ पे आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है, आप सभी लोग पढ़ेंगे जवाब देंगे। Which of the following is allow in C arithmetic instruction, which of the following is allow in a C arithmetic instruction. फटाफट से कमेंट कर बताएंगे सी में हमारा जो अर्थमेटिक इंस्ट्रक्शन है किसका यूज करते हैं बेसिकली, इसका, इसका, इसका या नन ऑफ the above. फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इनमें से कौन सा यूज करते हैं, क्योंकि इस बात को सभी लोग को याद रखना चाहिए because जब पूछता है ज़्यादातर। तो हम लोग बेसिकली ये सबसे ज़्यादा हम लोग यूज करते हैं किसकी, ऑप्शन नंबर सी वाला, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे।
जिसको फालतू क्वेश्चन लग रहा होगा या फिर किसी प्रकार से कोई प्रॉब्लम हो रही हो तो ये क्लास छोड़ के जा सकता है, ठीक है। लेकिन जिसको पढ़ना है वो आराम से पढ़ेगा। यहाँ पे बहुत सारे इसको लड़के आते हैं, देख के चले जाते हैं, तो आप लोग बिल्कुल मत कीजिए, लास्ट टाइम आपका चल रहा है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताए जा रहे हैं बिल्कुल आप सभी के लिए बहुत ही एग्जाम में हेल्पफुल होंगे। To accept hundred difference value into the array we require, तो इसमें देखिए क्या चलेगा, या तो लूप चलेगा, इन कंडीशन, फंक्शन, स्ट्रक्चर, क्या चलेंगे जल्दी फटाफट से कमेंट करके सभी लोग बता देंगे भाई लोग। आठवां का क्या आंसर हो जाएगा, देखिए क्या कह रहा है कि आठ सारणी, आठवां कह रहा है कि सारणी में सौ अलग अलग मानों को स्वीकार करने के लिए हमें कौन सा लूप का यूज करते हैं। क्या फटाफट से यहाँ पे कमेंट करके बता देंगे आठवां का। देखिए to accept hundred difference value, मतलब सौ अलग वैल्यू को हम लोगों को उसके एक्सेप्ट करना है तो किस चीज़ का यूज करेंगे, आठवां में पूछा जा रहा है। तो भाई यहाँ पे सभी लोग याद रखिएगा लूप का यूज करते हैं। किसका, बेसिकली हम लोग लूप का यूज करते हैं टू एक्सेप्ट हंड्रेड डिफरेंस या फिफ्टी डिफरेंस, कितने भी डिफरेंट हो। डिफरेंट की बात आ गई, यहाँ पे देखिए ध्यान में रखिएगा, यहाँ पे हंड्रेड लिखा गया, यहाँ पे फिफ्टी हो, टेन हो, वन हो, टू हो, कुछ भी हो, तो यहाँ पे डिफरेंट की बात आ गई तो बेसिकली हम लोग इसका यूज करते हैं, लूप का यूज करते हैं, ठीक है। लूपिंग हमारी चलती है, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं, यहाँ पे लूप आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है और आप सभी लोग पढ़ेंगे जवाब देंगे। देखिए कह रहा है कि if in integer variable a equal to seven by three will return a value. यहाँ पे ए इक्वल टू क्या दिया है, सेवन बाई थ्री दिया गया है, ठीक है। तो इसकी रिटर्न वैल्यू पूछी रही है कि क्या होगी, तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि इसका रिटर्न वैल्यू क्या हो सकता है। देखिए यहाँ पे अगर हम लोग थ्री से भाग देते हैं सेवन का, ठीक है, तो हमारा कितना आता है, टू पॉइंट फाइव आ जाएगा, यही आएगा, थ्री टू जा सिक्स होता है, टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। लेकिन हमको क्या करना है कि यहाँ पे कह रहा है कि if the integer value, sorry integer variable a will be return a value, अगर यहाँ पे देखें तो एक्चुअली वैल्यू होती है, क्या होती है, एक्चुअली वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा टू पॉइंट फाइव है, टू पॉइंट फाइव आया तो यहाँ पे फाइव को हम लोग कैंसिल कर देंगे, जो दशमलव से होगा इधर कैंसिल कर देंगे, तो हमारा जो बचेगा यहाँ पे एक्चुअली जो वैल्यू होगी वो टू होगी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जितने लोग यहाँ पे डी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे जवाब देंगे। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पे, अगला क्वेश्चन कह रहा है गाइस कि पॉइंटर होल्डर, अगर पॉइंटर होल्डर क्या है, variable of variable, sorry value of variable, address of variable, value and address of variable always null, माने हर समय जीरो हो जाएगा। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे पॉइंटर होल्डर क्या होता है, होल्ड्स। सो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा, पॉइंटर होल्डर्स की बात करें तो हम लोग क्या बेसिकली करते हैं, एड्रेस ऑफ वेरिएबल्स, ठीक है, एड्रेस ऑफ वेरिएबल्स, ठीक है, वेरिएबल्स की जो एड्रेस होगी उसको पॉइंटर करते हैं। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है कि C language available for which of the following operating system. फटाफट से कमेंट करके बताएंगे C language is available for which of the following operating system. C language में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम अवेलेबल होता है आप सभी को बताना है। D O S, Windows, Linux, sorry Unix और ऑल ऑफ द एबव। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इनमें से कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। गाइज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए क्वेश्चन है, तो आप लोग बिल्कुल मत मिस कीजिएगा। जितने लोग को देख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, सभी लोग को भी बता रहे हैं कि बिल्कुल मत मिस कीजिएगा। इस टाइप के आपके क्वेश्चन आने वाले हैं C-Programing से, तो आप लोग बिल्कुल मत मिस कीजिएगा, ठीक है। और जितने लोग देख रहे हैं यहाँ पे वीडियो लाइक कर दीजिए प्लीज़। चलिए अगला यहाँ पे देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि सी लैंग्वेज में हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा यूज होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सभी यूज होते हैं, डी ओ एस, ठीक है, document operating system, Windows, Unix, all of the above. तो यहाँ पे all of the above correct answer है, यानी जितने भी यहाँ पे आंसर है आपके करेक्ट हैं, ठीक है। तो इस बात को सभी लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। गाइस अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। Which of the following are token is, which of the following are token is C. तो ग-, फटाफट से कमेंट करके बताएंगे यहाँ पे कि जो हमारा, अ, सी में टोकन क्या होते हैं, सभी लोग बताएंगे। सी में टोकन का पूछा जा रहा है, यहाँ पे टोकन क्या होते हैं, किसको फॉलो करता है, जैसे कीवर्ड को, वेरिएबल्स को, कंस्टेंट को या फिर ऑल ऑफ the above. तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे। यहाँ पे देखिए हमने ट्रिक भी बताया आप सभी को कि अगर यहाँ पे आपको बिल्कुल दिमाग नहीं आ रहा हो तो ऑल ऑफ the above वाला करेक्ट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे जो ऑल ऑफ the above है तो करेक्ट कर देंगे। तो इस बात को यहाँ पे ध्यान में रख लेंगे। और मान लीजिए अगर ये ऑप्शन नहीं देता है आपका, तो यहाँ पे इस बात को याद रखेंगे कि टोकन्स, अगर सी में टोकन्स पूछा जाए तो हमारा कीवर्ड होता है, वेरिएबल होता है, कंस्टेंट होता है, ठीक है। तो सभी चीज़ें ये होती हैं, ऑल ऑफ the above यहाँ पे करेक्ट आंसर है। लेकिन इस बात को भी ध्यान में रखेंगे कि ये चीज़ें होती हैं, क्योंकि हो सकता है आपका ये ऑप्शन दे और बाकी बात ऑप्शन दे ही ना, दूसरा ऑप्शन दे दे, तो आपको इसी में से छांटना है। तो याद रहेगा तब ना कि कीवर्ड या वेरिएबल या कांस्टेंट इनमें था, ठीक है। चलिए समझ गए होंगे आप। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है, आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि C was develop in the year, C का जो डेवलप किया गया था कौन से साल में किया गया था, आप सभी लोग फटाफट से कमेंट करके बताएंगे। बिटवीन यहाँ पे दिया गया, हमने सिंपली जो पहले बताए थे उसमें हमने एक्चुअली डेट बताई थी, तो आप अगर एक्चुअली डेट पता होगा आपको तो एक्चुअली डेट नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। फटाफट से सभी लोग कमेंट कर देंगे कि एक्चुअली डेट क्या थी उसकी। बाकी बात फिर बिटवीन वाला तो बता ही देंगे। बीच में पूछा जा रहा है कि इसके किसके बीच था। फर्स्ट, फर्स्ट दिया गया है बिटवीन nineteen sixty, sixty nine to nineteen seventy three, फिर नाइनटीन सेवेंटी से दिया गया nineteen seventy four, nineteen sixty five से नाइनटीन सिक्सटी नाइन, फिर नाइनटीन सेवेंटी थ्री से दिया गया नाइनटीन सेवेंटी नाइन। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे तीसरे का कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
सो गाइस यहाँ आप सभी को पता होगा तो हमने बताए थे वहाँ पे शायद 1969 बताए थे, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी जो बताई जा रही है सी लैंग्वेज का जो डेवलप किया गया था 1969 से लेकर 1973 के बीच में किया गया था, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे जवाब देंगे। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि which escape character can be use to be from the speak in C, A B M N. तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि इनमें से कौन सा करेक्ट हो जाएगा। Which escape character can be use to be from the speaker in C. C में अगर हम लोग किसी करेक्टर को यदि बोलते हैं तो उसको मतलब किस टाइप से बोल सकते हैं, आप यहाँ पे देख लीजिए हिंदी में थोड़ा सा आपको समझ में आ जाएगा। कहा जा रहा है कि सी में स्पीकर से बीप करने के लिए स्केप करेक्टर का यूज किया जा सकता है, वो कौन सा है आप सभी को बताना है। चौथे का कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो अगर हम लोग किसी को बीप करना होता है, ठीक है, बीप फॉर्म दिया गया है स्पीकर, तो अगर C-Programing के किसी भी स्पीकर को अगर बीप करना है तो हमारा ए करेक्टर होता है, वो भी स्मॉल में, ठीक है, का ए स्मॉल में होना चाहिए। तो ये आपका राइट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि which of the following is a keyword in use for storage class. फटाफट से सभी लोग कमेंट करके बता देंगे भाई लोग इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा। कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा कीवर्ड स्टोरेज क्लास के लिए उपयोग किया जाता है। क्वेश्चन समझ गए आप लोग। निम्नलिखित में से कौन सा कीवर्ड स्टोरेज क्लास के लिए उपयोग किया जाता है। Which of the following is a keyword in use storage class. Storage class के लिए कौन सा कीवर्ड का यूज करते हैं? प्रिंटफ का, एक्सटर्नल का, ऑटो का, स्कैनएफ तक। फटाफट से कमेंट करके बता देंगे। पांचवा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा। स्टोरेज क्लास के लिए कौन सा कीवर्ड का यूज करते हैं? प्रिंटफ का, एक्सटर्नल का, ऑटो का, स्कैनएफ का। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा, बेसिकली हम लोग ऑटो का यूज करते हैं। किसका? ऑटो का, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी दे रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। ऑटो आपका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है और आप सभी लोग पढ़ेंगे जवाब देंगे। देखिए कह रहा है कि कंटिन्यू स्टेटमेंट इन यूज। हम लोग स्टेटमेंट का कंटिन्यू किसकी यूज करते हैं? जैसे यहाँ पे दिया गया फर्स्ट में to go to next iterations in a loop, come out of a loop, exit and return to the main function, या फिर start iteration from being, beginning for loop. तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इनमें से कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप हिंदी में देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। कहा जा रहा है, ध्यान से एक सेकेंड रुक जाइएगा। चलिए कहा जा रहा है यहाँ पे कि जारी रखें कथन का उपयोग किया जाता है लूप में अगले पुनरावृत्ति पर जाने के लिए, लूप से बाहर जाना, बाहर निकलने और मुख्य फंक्शन पर वापस जाएं, या लूप की शुरुआत से पुनरावृत्ति को पुनरारंभ मतलब फिर से प्रारंभ करने के लिए। तो छठा का कौन सा आंसर हो जाएगा करेक्ट बताइए। तो यहाँ पे सभी लोग याद रखिए लूप में अगले पुनरावृत्ति पर जाने के लिए बेसिकली हम लोग करते हैं यूज। तो जितने लोग अपना ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे।
कंटिन्यू स्टेटमेंट is use, मतलब कंटिन्यू किसी भी स्टेटमेंट को कंटिन्यू करने के लिए to go the next interactions in a loop, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए आपका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। देखिए अभी कह रहा है कि file manipulations function in a C are variable with which header file. फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है। क्वेश्चन कहा जा रहा है कि सी फाइल में मैनिपुलेशंस फंक्शन किस हेडर फाइल में उपस्थिति होती है। फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि सी में, सी प्रोग्राम में जो हमारा है वो यहाँ पे कौन से फाइल में पूछा जा रहा है कि हेडर फाइल उपस्थित होता है। स्टीम डॉट एच में, स्टूडियो डॉट एच में, या स्टूडियो स्टीडिब डॉट एच में, या फिर लास्ट में आपका दिया गया है फाइल्स में। तो किस में स्टोर करके रखते हैं, फटाफट से कमेंट करके बताएंगे। फाइल के कौन से ऐसा मैनिपुलेशंस हैं जिसमें कि हम लोग C-Programing में हेडर फाइल्स को स्टोर करके रखते हैं। जैसे यहाँ पे ऑप्शन आपका देख सकते हैं क्या-क्या दिया गया है। तो बेसिकली हम लोग स्टूडियो डॉट एच में रखते हैं, ठीक है, ये हमने ऑलरेडी पहले बताए हुए हैं। तो स्टूडियो डॉट एच में रखते हैं, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। देखिए अगला क्वेश्चन क्या करेगा, कंपाइलर। एक कंपाइलर है, आप सभी को बताना है, is a computer program transaction high level language into machine language is a part of a software या एडिटर। तो फटाफट से बताएंगे कंपाइलर क्या होता है। अभी हमने शुरू में कंपाइलर की बात किया था तो आपने ध्यान दिया होगा। और एक बात और हमने बताया है कि देखिए अगर क्वेश्चन में दो तीन टाइप के आपको अगर कुछ भी नहीं आता तो दो तीन टाइप के छांटने का आंसर होता है। पहली बात कि जो सबसे बड़ा होता है वो करेक्ट हो सकता है, या फिर जो आलाप देवब होता है वो करेक्ट होता है, या तो बोथ जो होता है वो करेक्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन अगर आपके कोई क्वेश्चन में है तो आपको आंख मूंद के मार देना है जो कि करेक्ट होगा, ठीक है। और कंपाइलर क्या है कि is a computer program नहीं है, ठीक है, transaction high level language into machine language, ठीक है। तो जो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी है वो करेक्ट है और बड़ा भी है, ठीक है। बड़ा इसलिए रहता है क्योंकि उसको समझाने में, उस बात को समझाने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए वो चीज़ बड़ा होता है। तो यहाँ पे आपका transaction high level language into machine language, तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। आपका बी यहाँ पे राइट आंसर है। तो कंपाइलर का क्या काम है आप समझ गए होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। और गाइस यहाँ पे बीच में पूछते रहते हैं लड़के की आ, मेरे सवाल का जवाब क्यों नहीं देते हैं, तो आप उल्टा सीधा कुछ सवाल पूछेंगे या तो फिर आप कुछ भी क्लास से छोड़ के दूसरी चीज़ें पूछेंगे तो उसका कोई भी जवाब नहीं मिलेगा आपको। आपको बस जो क्वेश्चन आपको दिख रहा है बस उसका आंसर करना है। आपको जो भी जवाब क्वेश्चन चाहिए वो एक न्यूज़ आती है बीच बीच में, कभी कभी न्यूज़ आती है, तो उस न्यूज़ के नीचे जाके कमेंट कर दीजिए, उसका जवाब आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए गया है explicit type conversion is known as casting conversions या डिसजक्शंस या यहाँ पे दिया गया सेपरेशंस। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा। कहा जा रहा है कि स्पष्ट प्रकार से रूपांतरण को, स्पष्ट प्रकार के रूपांतरण को के रूप में जाना जाता है, तो आप सभी को बताना है किसके रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे आपके ऑप्शन दिए गए हैं, पहला तो ऑप्शन दिया गया है आपका कास्टिंग, फिर कन्वर्जेंस दिया गया है, फिर डिस्क जंक्शंस दिया गया है, एक्सप्रेशंस दिया गया है। तो यहाँ पे कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा कास्टिंग का बेसिकली यूज होगा यहाँ पे। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए दिए हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि a function popular use in C input function. Popular function पूछा जा रहा है सी में कौन सा है, स्कैनफ, प्रिंटफ, गेज या करेक्टर। ऐसा कौन सा सी इनपुट फंक्शन है, ठीक है, जो कि पॉपुलर है सी प्रोग्राम में या यूज किया जाता है सबसे ज़्यादा, स्कैनफ, प्रिंटफ, गेज का करेक्टर का। दस वक्त सभी लोग कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो बाकी बात सभी लोग को पता होगा स्कैनफ का ज़्यादा यूज होता है, ठीक है, पॉपुलर जिसको बोल सकते हैं, पॉपुलरिटी जिसको होती, तो स्कैनफ यहाँ पे राइट आंसर है। स्कैनफ करेंगे यहाँ पे a function popular use input C input function, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इस स्कैनफ आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए दे रहे हैं वो सभी लोग करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग बताएंगे और जवाब देंगे। देखिए क्या कह रहा है कि C is often called a, यहाँ पे ऑफ्टन का मतलब होता है अक्सर होता है, ठीक है। तो सी को अक्सर हम लोग किस नाम से जानते हैं, क्या कहते हैं, जैसे कि object oriented language, high level language, assembly language या मशीनी, मशीन लेवल लैंग्वेज। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि इसका आंसर क्या होगा। समझ गए ना question, C is often called, often का मतलब होता है अक्सर, यानी सी का अक्सर हम लोग किस नाम से यूज करते हैं, क्या कहते हैं, आप सभी को यहाँ पे बताना है। जैसे कि पहला ऑप्शन दिया गया object oriented language, high level language, assembly language या फिर मशीनी लेवल लैंग्वेज। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि फर्स्ट का कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे थोड़ी सी बात याद रखिएगा कि जो हमारा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज होती है ये बेसिकली जावा में है, ठीक है, object oriented programming language in Java, तो ये आपका जावा में यूज होता है। हाई लेवल लैंग्वेज हम लोग बेसिकली इसको बोल सकते हैं, सी जो ऑफ्टन जो दिया गया यहाँ पे हाई लेवल लैंग्वेज, ठीक है। बेसिकली इसको हम लोग अक्सर क्या बोलते हैं, हाई लेवल लैंग्वेज होती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका बी वाला करेक्ट है, बाकी बात फिर से दूसरे लैंग्वेज है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। देखिए कह रहा है कि H C pre processor directive begin with, तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। प्रत्येक सी प्रोसेसर निर्देशक शुरू होता है, फटाफट से कमेंट करके बताएंगे जो प्री सी में प्री प्रोसेसर होता है वो किससे बिगिनिंग होती है, शुरू होती है, हैश से, इंक्लूड से, मेन से, या यहाँ पे आपके ब्रैकेट्स दिए गए हैं। तो आप सभी लोग फटाफट से कमेंट करके बताएंगे किससे स्टार्ट होती है।
तो गाइस यहाँ पे सभी लोग को पता है कि हैश से you, use होता है, ठीक है, क्योंकि सबसे पहले हम लोग क्या लिखते हैं, हैश लिखते हैं, इसके बाद इंक्लूड लिखते हैं ना। प्रोग्राम कोई आप बनाए होंगे तो आप सभी को पता होगा पहले हैशटैग का यूज करते हैं, फिर हैश इंक्लूड। तो वही सबसे पहले पूछा जा रहा है कि ईच सी प्री प्रोसेसर मैंने पहले सबसे पहले किसका यूज करते हैं, C-Programing बनाने से पहले सबसे पहले किसका यूज करते हैं, तो हैश का यूज करते हैं। सबसे पहले हैश लिखते हैं, इसके बाद इंक्लूड लिखते हैं, फिर फंक्शन वगैरह लिखते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है और आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे यहाँ पे। C allow array of greater than two dimensional, who will determine this. फटाफट से कमेंट कर दें, programmer, compiler, parameters, none of the above. तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा। अभी, अभी जस्ट हमने पीछे बताए थे, ठीक है, कि एरे क्या है ये। यहाँ पे देखिए C always array of greater than two dimensional who will determine this. तो यहाँ पे हमने एरे पूछे थे ना कि एरे क्या है, तो एरे का आपने क्या बताया था, कंपाइलर है, है ना कंपाइलर। तो यहाँ पे टू डायमेंशनल, उसमें हमने डायमेंशनल भी बताया था कि वन डायमेंशनल होता है, टू डायमेंशनल होता है, थ्री डायमेंशनल होता है, होता है ना। अभी हमने जस्ट पीछे बताए थे, अगर आपको याद होगा तो। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, कंपाइलर हो जाएगा। बेसिकली क्या हो जाएगा यहाँ पे, कंपाइलर, ठीक है। एरे, एरे, एरे जहाँ पे आया अगर कंपाइलर दिया गया है तो वहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो compiler is a right answer है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। The is greater than, देखिए ये ऑपरेटर is use for, इस ऑपरेटर का यूज करते हैं राइट शिफ्टिंग के लिए, लेफ्ट शिफ्टिंग के लिए, बिट वाइज शिफ्टिंग के लिए, bit wise complaint sorry complement के लिए। फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इस ऑपरेटर का यूज किस लिए करते हैं, इस बात को फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इस ऑपरेटर का यूज किस लिए करते हैं। देखते हैं कितने लोग को पता है चौथे का आंसर। तो गाइस सभी लोग याद रख लीजिएगा, बेसिकली हम लोग इसको किस, किस लिए यूज करते हैं, लेफ्ट शिफ्टिंग के लिए यूज करते हैं ना। ऐसे किसको करते हैं, लेफ्ट के लिए, और ऐसे जो होगा वो right, right operator, right shifting के लिए, ठीक है। तो इस बात को सभी लोग याद रखेंगे, लेफ्ट यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि set of value of the same type which have a single name followed by a index is a called. तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्वेश्चन ध्यान से सभी लोग समझ लेंगे। कह रहे हैं कि एक ही प्रकार के मानों का, एक ही प्रकार के मानों का समुच्चय जिसका एक ही नाम होता है। कह रहे हैं कि एक ही प्रकार के मानों का समुच्चय जिसका एक ही नाम होता है और उसके बाद एक इंडेक्स होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फटाफट से कमेंट करके बताएंगे। फंक्शन, स्ट्रक्चर, इसके बाद कह रहे हैं एरे या यूनियन। फटाफट से कमेंट करके बताएंगे पांचवा का कौन सा आंसर करेक्ट हो सकता है।
तो गाइस यहाँ पे देखिए लिखा गया है set of value of the same type which have a single name follow by an index is called. तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी यानी एरे, ठीक है। Array is a right answer, यहाँ पे करेक्ट आंसर एरे आपका हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन छः नंबर का जो आपके स्क्रीन पे है, आप सभी लोग बताएंगे, जवाब देंगे। यहाँ पे देखिए कह रहा है कि which of the following header file in require for, यहाँ पे S T R C P P Y दिया गया है, यानी स्ट्रिपी दिया गया है फंक्शन, स्ट्रिपी फंक्शन दिया गया है क्या हेडर फाइल के लिए। तो आप सभी लोग बताएंगे कि इनमें से कौन सा यूज होता है। जैसे कि यहाँ पे दिया गया है स्ट्रिंग डॉट एच का कौन सा फाइल में हम लोग रखेंगे इसको, फटाफट से बताएंगे। यहाँ पे देखिए स्ट्रिंग डॉट एच का स्ट्रिंग डॉट एच यहाँ पे एस लगा दिया गया है, फाइल डॉट एच का, या फिर यहाँ पे देखिए जैसे दिया गया है स्ट्रैक का पी, तो कौन सा इसमें सही हो जाएगा फटाफट से कमेंट करके बताएंगे छठे नंबर का कौन सा करेक्ट हो सकता है। तो गाइस यहाँ पे बेसिकली याद रख लीजिएगा कि हम लोग स्ट्रिंग डॉट एच का यूज करते हैं, तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। ये देखिए क्या रहा है कि scan F can be use for reading, ठीक है। तो आप सभी को बताना है scan F can be use for reading, ये स्कैन एफ जो है इसकी आ, किस लिए यूज करते हैं रीडिंग में। देखिए डाउट करेक्टर, सिंगल करेक्टर, फिर मल्टी करेक्टर या नो करेक्टर्स। फटाफट से कमेंट करके बताएंगे। तो सभी लोग कमेंट करके एक बार बता देंगे कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रखिएगा मल्टीपल करेक्टर्स होगा, ठीक है। Scan F can be use for reading, scan F को रीडिंग करने के लिए सिंपली हम लोग मल्टीपल करेक्टर्स का यूज करते हैं। तो इस बात को सभी लोग याद रख लेंगे। यहाँ पे आपका option number C correct answer है, ठीक है।
कि Hierarchy decide with operator, hierarchy क्या डिसाइड करता है करता है आप सभी को बताना है। देखिए पहला दिया गया है is the most important, is use first, is the faster या ऑपरेटर ऑन लार्ज नंबर। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे पहले का कौन सा आंसर करेक्ट हो सकता है। Hierarchy decide with operator in use first, क्या करेंगे यूज फर्स्ट, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। आपका बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अ पॉइंटर कैन होल्ड, एक पॉइंटर क्या करता है आप सभी को बताना है। Single address at time, two address at time, number of address at time या फिर नन नो एड्रेस। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा ऑप्शन नंबर ए टू का कि a point can hold single address at a time, ठीक है। तो सिंगल एड्रेस को रेस करता है, तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है और आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि an integer constant in C must have, an integer constant in C must have. आप सभी को फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सी में एक पूर्णात्मक स्थिरांक होना चाहिए, सी में एक पूर्णात्मक स्थिरांक होना चाहिए। तो आप सभी को बताना है कि एट लीस्ट वन डिजिट का, at least one decimal point का, या एक कॉमन अलॉन्ग विथ डिजिटल का, डिजिटल सेपरेटेड बाय कॉमन्स का। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे तीसरे का कौन सा करेक्ट हो सकता है। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रखिएगा एटलीस्ट वन डिजिट, ठीक है, at least one digit and integer constant in C. तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। देखिए अगला क्वेश्चन कर रहा है कि in C a variable can not contain. C में आपको बताना है कि इनमें से कौन सा एक वेरिएबल कंटेन नहीं है, ब्लैंक स्पेस, डेसिमल पॉइंट या फिर हैपेन, ऑल ऑफ the above. फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इसमें से कौन सा करेक्ट हो सकता है। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका ए वाला करेक्ट है, नहीं ब्लैंक स्पेस, ठीक है, blank space in C a variable can not contain. तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। Which of the following is false is C. C के लिए इनमें से कौन सा फॉल, फॉल्स कंटेंट है आप सभी को बताना है। पहला आपका दिया गया कि word can be use a variable name, variable name can contain a digit, variable name do not contain a blank space, capital letter can be use in variable. तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर करेक्ट क्या हो सकता है। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा, यहाँ हमारा जो ये है कि word can be use a variable name, ये यहाँ पे गलत आंसर है, ठीक है, ये आपका फॉल्स है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। देखिए यहाँ पे the expression दिया गया x equal to four plus two percentage minus eight evaluate to, यहाँ पे वैल्यूएशन पूछ रहा है इसका क्या होगा, तो आप सभी लोग इसको करके बताएंगे, ठीक है। इसका मैं आंसर आप सभी को बता दे रहे हैं, इसका ऑप्शन है क्या सिक्स है, ठीक है, यानी बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। तो आप इसको करके बताएंगे, आपका इस तरह से क्वेश्चन आ सकता है C-Programing में, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि a structure bring together a group of item of the same data type related data. यहाँ पे देखिए कहा जा रहा है कि a structure bring together a group of, पहला दिया गया item of the same data type या related data type, data item and variable integer with user define name या float point with user define name. तो फटाफट से कमेंट कर बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है।
एक संरचना के समूह को क्या कहते हैं? एक संरचना के समूह को क्या कहते हैं, आप सभी को बताना है। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा, related data item and variable कहते हैं, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, आप सभी लोग पढ़ेंगे जवाब देंगे। देखिए कह रहा है कि a variable which is visible only the function in which it is define is called. फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। Static variable, auto variable, external variable या लोकल वेरिएबल। देखते हैं कितने लोग जवाब दे पाते हैं इस क्वेश्चन के आंसर। कहा जा रहा है कि एक वेरिएबल जो केवल उसी फंक्शन में दिखाई देता है, एक वेरिएबल जो केवल उसी फंक्शन में दिखाई देता है जिसमें इसे परिभाषित किया जाता है, तो वो कौन सा है आप सभी को यहाँ पे बताना है। फटाफट से सभी लोग कमेंट कर देंगे। पहला ऑप्शन आपका दिया गया स्टैटिक वेरिएबल, लोकल वेरिएबल या फिर आपका दिया गया है static variable, auto variable, external variable या लोकल वेरिएबल। देखते हैं कितने लोग जवाब दे पाते हैं यहाँ पे आठवां का। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा ऑप्शन नंबर डी यानी लोकल वेरिएबल यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है, तो लोकल वेरिएबल यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, आप सभी लोग पढ़ेंगे जवाब देंगे। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि in the loop structure a logical expression in a check at the, यहाँ पे कौन सा चीज़ होगा ऑफ the loop. तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्वेश्चन ध्यान से कर लीजिए, देख लीजिए। कह रहा है कि लूप स्ट्रक्चर में लूप के लूप के फ्री स्पेस है पर एक लॉजिकल एक्सप्रेशन चेक किया जाता है। तो लॉजिकल एक्सप्रेशन के लिए कौन सा यूज होगा? फर्स्ट होगा, एंड होगा, मिडिल होगा या सेकंड होगा। तो फटाफट से कमेंट करके बताएंगे नौ का कौन सा करेक्ट हो सकता है। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा फर्स्ट का यूज होगा, किसका? फर्स्ट का, ठीक है। Check at the first of the loop, ठीक है। तो सबसे पहले जितने लोग ऑप्शन नंबर ए दिए हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, आप सभी लोग पढ़ेंगे जवाब देंगे। देखिए कह रहा है कि if an array is use as function argument the array is passed. फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि किसी सारणी में, यदि किसी सारणी को फंक्शन तर्क के रूप में उपयोग किया जाता है तो वह सारणी को क्या कहते हैं, आप सभी को यहाँ पे बताना है। If an array use an function argument the array is passed by value, by reference, by name, the array can not be use a function argument. तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा, जो हमारा दस है, दस का क्वेश्चन है वो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी वाला करेक्ट है, यानी बाय रेफरेंस, ठीक है, बाय रेफरेंस द्वारा होता है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका करेक्ट है।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे और जवाब देंगे। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि it is necessary to declare the type of function is a calling program if. तो आप सभी को बताना है कि इनमें से कौन सा करेक्ट हो जाएगा। कॉलिंग प्रोग्राम में फंक्शन के प्रकार को घोषित करना आवश्यक है। कॉलिंग प्रोग्राम में फंक्शन के, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है कि कॉलिंग प्रोग्राम में फंक्शन के प्रकार को घोषित करना आवश्यक है यदि, आपको बताना है यदि यहाँ पे लिखा है कि the function return in integer या function return a non integer value, the function is a non define in the same file, the function is a called a number of time. तो इनमें से कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो गाइस ग्यारह नंबर का सभी लोग याद रख लीजिएगा, function return a non integer value. तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आप सभी लोग पढ़ेंगे जवाब देंगे। देखिए दिखा गया है कि which escape character can be use to beginning a new line in C. फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो सकता है। तो गाइज पहला ऑप्शन में दिया गया ए, फिर दिया गया एम, फिर बी, फिर एन दिया गया, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा, बेसिकली हम लोग एन का यूज करते हैं, किसका, एन का, ठीक है। यहाँ पे character can be use to beginning a new line in C, C में न्यू लाइन के लिए, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी वाला करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग बताएंगे what is the purpose of flush. यहाँ पे फंक्शन दिया गया है फ्लश फंक्शन, तो आप सभी को बताना है कि फ्लश फंक्शन क्या है। Flush all stream and specify stream या flush the only specify stream या flush input output buffer, flush file buffer. तो गाइज यहाँ पे सभी लोग याद रख लीजिएगा flush all stream and specify stream हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जितने लोग ए दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे और आप सभी लोग पढ़ेंगे जवाब देंगे। देखिए अगला क्वेश्चन जो पंद्रह नंबर का है वो कह रहा है कि what do the following declaration means. यहाँ पे कहा जा रहा है कि यहाँ पे कुछ दिए गए हैं, ठीक है, इसका मीन्स आपको डिक्लेयर करके बताना है कि क्या होगा। जल्दी से फटाफट से कमेंट करके बताएंगे कि इनमें से कौन सा होगा। पहले P T R is array of pointer to ten integer, फिर यहाँ पे दिया गया है pointer P T R is a pointer an array of ten integer. यहाँ पे दिया गया है P T R is array of ten integer, P T R is a pointer to an array. तो इसमें से कौन सा करेक्ट हो जाएगा आप सभी लोग बताएंगे। तो गाइज यहाँ पे सभी लोग याद रखिएगा P T R is a pointer to an array of ten integer. तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे।
गाइस ये सी का लास्ट क्वेश्चन है, आप सभी लोग पढ़ेंगे, जवाब देंगे। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि C plus plus in instance of C with a major additional of the class construct feature. तो आप सभी को बताना है कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन ध्यान से समझ लीजिएगा। कहा जा रहा है कि सी प्लस प्लस और सी का विस्तार है जिसमें कि वर्ग निर्माण विशेषता का एक प्रमुख जोड़ है। तो इसमें पूछा जा रहा है कि सीमा सिमुला sixty seven, fifty seven, forty seven या एटी सेवन, तो इनमें से कौन सा है आप सभी को बताना है। फटाफट से कमेंट करके बताएंगे इनमें से कौन सा करेक्ट हो सकता है। तो गाइस यहाँ पे सभी लोग याद रखिएगा सिमुला सिक्सटी सेवन यहाँ पे करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो जितने लोग ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए दे रहे हैं वो सभी लोग यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। तो गाइज बस आज के लिए इतना ही, आज के लिए बस इतना ही। क्लास में जुड़ने के लिए सभी को धन्यवाद और सभी लोग अच्छे से एग्जाम दीजिएगा, ठीक है। आपकी क्लास नौ तारीख को मॉर्निंग दस बजे से चलेगी, वो भी रिवीजन बैच चलेगी, ठीक है। टोटल तीन चार घंटे की क्लास होगी, तो सभी लोग जुड़ेंगे और उस दिन सब लोग एक बार रिवीजन कर लेंगे, ठीक है। बा-, बाकी बात फिर जो हेल्प होगा हम टेलीग्राम पे कर देंगे, तो टेलीग्राम सभी लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बस, बस आज के लिए इतना ही। Bye bye, take care.